हाँ जी दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? तो एक बार फिर आए हैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। तो आज हम बताते हैं आपको हैम्बर के बारे में। ये 26 एम mm की हैम्बर है। तो इसमें कमी क्या हो रही है जिसकी वजह से ये हमारी शॉप पे आनी पड़ी। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे इसकी वायर लगा के कंटिन्यूटी वगैरह चेक करेंगे। इसको हम, हमने चेक किया है तो इसके अंदर करंट जा रहा है, लेकिन इसकी एक ही शिकायत है इस चीज़ में, इसमें जो दिक्कत है वो हमारी जो बिट रोक रही है, बिट मतलब बिट नहीं रोक पा रही है। तो इसकी जो गोली वगैरह, इसका जो शैट अंदर से वो लगभग हमारे हिसाब से कट चुका है। तो आज उसी के बारे में बताने वाले हैं। आपकी मशीन अगर हैम्बर जो बिट वगैरह नहीं रोक रही है या हैमरिंग सही से नहीं कर रही है तो उसी के बारे में आज बात करने वाले हैं दोस्तों। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एंड तक देखें आप, ताकि आपकी समझ में शुरू से लेकर एंड तक अच्छे से आ जाए। हमारा मेन रीज़न यही है वीडियो बनाने का, आप लोगों तक जानकारी अच्छे से पहुँच जाए। तो दोस्तों चैनल भी सब्सक्राइब कर लें हमारा, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके जाना दोस्तों। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, इसकी जो हमने जो ये खोल लिया है, इसका लोक वगैरह निकालने के बाद में इसमें जो है दो लोक होते हैं। तो एक जो है इसकी रबड़ होती है ब्लैक कलर की, जो छोटी वाली है ऊपर की तरफ से, उसको निकालने के बाद में एक छोटा लोक निकलेगा पहले, उसके बाद एक वार्सल निकलेगा लोक के नीचे, उसको निकालने के बाद फिर एक लोक और निकलेगा। तो ये दो लोक निकालने के बाद पूरा सिस्टम बाहर आ जाता है। तो हमने ये इस टाइम पे बिल्कुल कंप्लीट तरीके से बाहर निकाल ली है। अब इसकी बारी आती है साफ़ सफाई की, क्योंकि साफ़ सफाई करना बहुत ज़रूरी है। इसके अंदर जो है मतलब डस्ट वगैरह बहुत ज़्यादा जमी हुई है। तो हम पहले इसको ऑयल इसलिए लगा रहे हैं थोड़ी सी फ्री हो और मतलब जो इसकी जो चाल है वो बरकरार तरीके से बनी रहे। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, इसके अंदर जो गोली वगैरह है वो भी ठीक है हमारी, तो इसके अंदर ऐसी क्या कमी है जिसकी वजह से बिट नहीं रोक पा रही है, वो चीज़ मेन है दोस्तों। देखिए इसमें ये जो एक गोली रोकने का जो लोक होता है, ये पत्ता वगैरह जो भी है, इसको ये कट चुका है हमारा, क्योंकि इसके अंदर जो घिटान है वो गहरे पड़ गए हैं, वो गोली उस वजह से रुक नहीं पा रही है। तो अभी करना क्या है हमें, जो हमने जो नया लगाया है, तो एक, एक गोली, सबसे पहले हमें स्प्रिंग बिठानी है। स्प्रिंग बिठाने के बाद में वो लोक बिठाना जिसमें गोली रोकते हैं। उसके बाद एक वार्सल आता है मोटे दल का, जो गोली को अप डाउन करता है दबाने से, वो चीज़ पहले लगानी है आपको। और उसके अंदर ग्रीस वगैरह ज़रूर कर लें। अभी हम टेम्परेरी सेट करके देख रहे हैं, ग्रीसिंग वगैरह भी ज़रूर करेंगे। अभी ये ग्रीसिंग वगैरह इसकी हमने कर ली है और इसकी देखिए चाल वगैरह वगैरह जो है वो अच्छे से बरकरार तरीके से काम कर रही है। जिस तरीके से हमने ये खोली थी उसी प्रकार से हमें बंद करना। तो इसका जो दो चीज़ इसमें ख़राब निकली हैं, एक तो वो जो पत्ती हमने नई लगाई है जो गोली वाली है, एक उसके ऊपर का जो लोक है वो लोहे वाला वार्सल, वो भी घिस चुका था, तो हमने उसको भी चेंज कर दिया है। अभी ये हमारी मशीन जो है बिल्कुल कंप्लीट अच्छे तरीके से रेडी हो चुकी है। अब बारी आएगी इसकी टेस्टिंग की। देखते हैं अभी क्या रिजल्ट इसका निकल के सामने आता है दोस्तों। तो सबसे पहले हमें टेस्टिंग कैसे करनी है, बिट वगैरह लगाने के बाद में हमें टेस्टिंग करनी है, क्योंकि बिट कहीं निकल तो नहीं रही बार बार। अभी देखिए बिट हमने लगाई है, इसके अंदर बड़े बिल्कुल बेहतरीन तरीके से बैठ चुकी है, क्योंकि बिट अगर नहीं लगेगी तो पकड़ेगी नहीं, तो मशीन का चलाने का कोई फ़ायदा नहीं है। अभी देख रहे हैं आप मशीन बिल्कुल रेडी हो चुकी है हमारी, इसके अंदर यही फॉल्ट है। तो कभी भी इस तरीके का फॉल्ट आता है आपके सामने तो प्लीज़ दोस्तों हमारी वीडियो देखने के बाद आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों ख्याल रखें अपना, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Thank you very much.